दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम आपको ipl सीजन 17 के 10वें मैच की सटीक भविष्यवाणी देने वाले हैं, जो कि आरसीबी और केकेआर के बीच उनतीस मार्च यानी शुक्रवार के दिन आरसीबी के होम ग्राउंड यानी चिन्नास्वामी स्टेडियम पर शाम साढ़े सात बजे खेला जाएगा। तो इस वीडियो में हम आपको पिच रिपोर्ट से लेकर कौन सी टीम मैच जीतेगी ये सारी जानकारी देने वाले हैं। और दोस्तों आपको बता दें कि पिछले सीजन हमारी दी गई 95% प्रेडिक्शंस बिल्कुल सटीक साबित हुई थी, इसलिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखना। दोस्तों दोनों टीम की अगर हेड टू हेड कंपैरिजन को देखें तो दोनों टीम आपस में अब तक बत्तीस बार भिड़ चुके हैं, जिसमें से चौदह बार आरसीबी ने बाजी मारी तो वहीं अठारह बार केकेआर ने जीत हासिल की है। यानी दोनों टीमों के बीच काफी कांटे की टक्कर चल रही है। इसके अलावा आपको बता दें कि दोनों टीम के बीच हुए पिछले छह मुकाबलों में केकेआर ने चार मैच जीते हैं तो आरसीबी ने महज दो मैच जीते हैं। और दोस्तों इस मैच में उतरने से पहले केकेआर और आरसीबी दोनों ही अपना पिछला मैच जीत कर आ रही है। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि अगर आप लोगों को मैच प्रेडिक्शन, टॉस रिपोर्ट या फिर सेशन खेलना है तो Balaji Prediction के साथ जरूर जुड़ना। इनका अट्ठानवे परसेंट से ज्यादा एक्यूरेट काम रहता है और बहुत ही सही रहती है इनकी रिपोर्ट। इनका व्हाट्सएप नंबर आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप इनसे बात कीजिए और फुल प्रॉफिट कमाइए। दोस्तों स्टेडियम की बात करें तो चिन्नास्वामी स्टेडियम एक हाई वेन्यू स्टेडियम माना जाता है, जहां पर अमूमन काफी बड़े बड़े स्कोर बनते नजर आते हैं। और हां, इस मैदान पर अब तक अट्ठासी मैच खेले जा चुके हैं, जिसमें से पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने सैंतीस बार जीत हासिल की है तो वहीं बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने सैंतालीस बार मैच जीते हैं और चार मैच विदाउट रिजल्ट रहे हैं। इस मैदान की बाउंड्रीज काफी छोटी है, जिसकी वजह से इस मैदान पर काफी बड़े शॉट्स लगाना आसान हो जाता है और ipl में सबसे ज्यादा छक्के इसी मैदान पर लग चुके हैं दोस्तों। और अगर हम स्टेडियम की पिच की बात करें तो यहाँ की पिच बैटिंग पिच मानी जाती है, जो कि बल्लेबाजों को काफी ज्यादा मदद करती है। और इस पिच पर पेस और बाउंस दोनों ही मौजूद है, जो कि बल्लेबाजी करने के लिए बिल्कुल अनुकूल बनाती है इस पिच को। और यही वजह है इस मैदान पर काफी बड़े बड़े स्कोर बनते हैं। आपको ये भी बता दें कि इस मैदान पर पहली पारी का एवरेज स्कोर एक सौ अस्सी रन का है दोस्तों। चलिए दोस्तों जरा एक नजर डाल लेते हैं दोनों टीम के स्टार रिकॉर्ड्स पर। शुरुआत करते हैं केकेआर से। तो केकेआर की तरफ से सबसे बड़ा सितारा जो चमका है वो है आंद्रे रसल। रसल ने पिछले मैच में पच्चीस गेंदों पर शानदार पैंसठ रनों की ताबड़तोड़ पारी खेली, जिसमें सात छक्के शामिल रहे। इसके अलावा गेंदबाजी में सुनील नारायण ने कमाल दिखाया, जहां पर चार ओवर में उन्नीस रन देकर एक विकेट अपने नाम किया। और आज के इस मैच में भी उन पर सभी की नजर टिकी होंगी दोस्तों। वहीं अगर हम आरसीबी की बात करें तो इनकी टीम की तरफ से विराट कोहली काफी शानदार फॉर्म में है, जिन्होंने पिछले मैच में उनपचास गेंदों पर सतहत्तर रनों की मैच जिताऊ पारी खेली थी और उनकी शानदार पारी में ग्यारह चौके और दो छक्के भी शामिल थे। इसके अलावा दिनेश कार्तिक भी गजब की फॉर्म में चल रहे हैं और सभी की नजर इन पर भी होने वाली है इस मैच में। प्रेडिक्शन की बात करें तो दोस्तों पिछले इनके बीच हुए काफी मैचों की अगर बात करें तो हमेशा से दोनों टीम काफी टक्कर पर रही है, पर यह मैच आरसीबी अपने होम ग्राउंड पर खेल रही है, जहां पर उसका रिकॉर्ड काफी अच्छा है और इसी को देखते हुए हमें कह सकते हैं कि यह मैच आरसीबी जीतने के ज्यादा चांसेस हैं। वैसे वैसे आपको क्या लगता है, आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा और इस तरह की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब।